प्रिय विद्यार्थियों, मैं हूं Narendra Panchal. मेरे इस चैनल के माध्यम से आप क्लास टेंथ की जो इंग्लिश की क्वेश्चन बैंक आई है उसकी आप तैयारी कर रहे हैं। इसके छठे भाग में जो क्वेश्चन आंसर है इसको हम देखते हैं। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है यहाँ पर जो चार नंबर का इस लेसन से आने वाला है। Who was Bhamashah? Bhamashah कौन थे? And what title did Pratap Singh gave to Bhamashah? तो प्रताप सिंह ने उनको क्या शीर्षक दिया था? ठीक है, तो Bhamashah was the chief minister of Mewar. वो मेवाड़ के मुख्यमंत्री थे। He had given all his wealth to Pratap Singh to save Mewar. उन्होंने अपनी सारी जो धन दौलत है वो प्रताप सिंह ने राणा प्रताप को मेवाड़ की रक्षा के लिए दे दी थी। किसने? भामाशाह ने। He loved his motherland very much. Pratap Singh gave him the title saviour of Mewar. वो अपनी मातृभूमि से बहुत अधिक जो है स्नेह करते थे, इसलिए प्रताप सिंह ने, राणा प्रताप ने उनको मेवाड़ का संरक्षक, मेवाड़ का रक्षक कहा है, ये टाइटल दिया है। इस क्वेश्चन को आप अच्छे से तैयार कर लें, ये बिल्कुल आपके फोर मार्क्स का है, तो यहाँ चार नंबर आपको मिलने वाले हैं। सेकेंड है describe the quality of Maharana Pratap. Maharana Pratap की विशेषता लिखिए या है ना वर्णन कीजिए। तो Maharana Pratap was the king of Mewar. Maharana Pratap Mewar के राजा थे, सम्राट थे। He was a brave warrior, वो एक बहादुर योद्धा थे। He loved his motherland very much, वे अपनी मातृभूमि से बहुत अधिक स्नेह करते थे। He devoted his entire life to save the honour of Mewar. उन्होंने अपना जीवन जो है मातृभूमि के लिए समर्पण कर दिया। ठीक है, मेवाड़ की रक्षा के सम्मान में अपना जीवन जो है समर्पण कर दिया। He was defeated by Akbar, वो अकबर से हारे, but he did not submit to his supremacy. He was a great ruler and fighter. He was very humble and great patriot. ठीक है, तो वो एक महान शासक थे, एक योद्धा थे और विनम्र और एक महान देशभक्त थे। ठीक है, तो ये क्वेश्चन आप अच्छे से तैयार करें। क्वेश्चन है describe the thoughts of Bhamashah about his motherland. माने भामाशाह के जो विचार है मातृभूमि के प्रति उनका वर्णन कीजिए। Bhamashah loved his motherland Mewar very much, मतलब भामाशाह अपनी मातृभूमि मेवाड़ से बहुत अधिक स्नेह रखते हैं। He say that his motherland has given him so much, वह कहते हैं कि उनकी मातृभूमि ने उन्हें बहुत कुछ दिया है।
है ना। Now it's time for him to do whatever he can do for his motherland. अब समय आ गया है कि वो मातृभूमि के लिए क्या कर सकते हैं। Therefore he submits all his wealth to Pratap Singh. He says once he has used his sword for his motherland and he is ready to do so again. फिर क्वेश्चन है, how did Rao Sakht react for Bhamashah, माने भामाशाह के लिए राव सख्त ने किस प्रकार की प्रतिक्रिया व्यक्त की? तो Rao Sakht delighted a lot when he came to know that Bhamashah had come in the disguise, uh, for Brahman. He joyfully arranged the meeting with Rana. मतलब उन्होंने जो है उनका जो है, अ, ब्राह्मण के वेश में आए थे वो, तो उनका जो है, अ, अरेंजमेंट किया मीटिंग का राणा, राणा प्रताप के साथ में। Message that Bhamashah had come with some great benevolent purpose, है ना, ठीक है। तो ये, तो ये जो क्वेश्चन है इनको आप तैयार करें। Extract from poetry, read the extracts carefully and answer the question given under it. ठीक है, तो इसको सावधानी पूर्वक पढ़िए और प्रश्नों के उत्तर दीजिए। Lesson 1, change my darkness to thy light and my evil into good, touch me but once and I will change all my clay into thy gold. तो यहाँ पर लिखा है change my darkness to thy light, माने बदलो, है ना, चेंज माने बदलो मेरे अंधकार को आपके प्रकाश में, यानी कि मेरे अंधेरे को प्रकाश में बदल दो। And my evil into good, और मेरी बुराई को अच्छाई में बदल दो। टच मी बट वंस माने मुझे सिर्फ एक बार छू लो। एंड I will change, और मैं बदल जाऊँगा। ऑल my clay, और मेरी जो सारी मिट्टी है, इन टू दाई गोल्ड, वो आपके सोने में बदल जाएगी। यानी कि मिट्टी का मतलब शरीर, है ना, शरीर पाँच तत्वों से मिलकर बना है, तो यहाँ पर, अ, ऑल my clay, clay माने मिट्टी, ठीक है। तो name the, uh, poet of this poem, इस पोएम के पोएट का नाम तो रविंद्रनाथ टैगोर आपको यहाँ पर लिखना है। लाइट स्टैंड फॉर, तो प्रकाश किसका प्रतीक है, तो नॉलेज का, ज्ञान का। डार्कनेस स्टैंड फॉर, तो डार्कनेस जो है वो अंधकार जो है वो अज्ञानता, यानी कि इग्नोरेंस का यहाँ पर ये आंसर आने वाला है और यहाँ पर नॉलेज आएगा, ठीक है। तो इसके क्वेश्चन यहाँ पर है, name the poet of this poem, तो आपको रविंद्रनाथ टैगोर लिखना है, ठीक है। लाइट स्टैंड तो नॉलेज और डार्कनेस का आएगा इग्नोरेंस।
फिर है in your hearts the birds and sunshine, in your throats the brooklet flow, but in mine is the wind of autumn at the first fall of snow. यानी कि इन your heart माने तुम्हारे हृदय में, the birds and sunshine तो पक्षी व चमकता हुआ सूर्य का प्रकाश है, इन your thoughts तुम्हारे विचारों में, द ब्रुकलेट्स फ्लो माने छोटी छोटी नदियाँ बहती है, उनका बहाव है, बट इन माइन परंतु मेरे, है ना, मेरे मन में, माइन माने मेरे, तो परंतु मेरे is the wind of autumn यानी कि पतझड़ की बयार है, पतझड़ की जो हवा चल रही है, and the first fall of snow और बर्फ की पहली गिरावट है। ठीक है, तो यहाँ क्वेश्चन पूछा है in the heart of the children there is, है ना, बच्चों के हृदय में क्या है, तो यहाँ है ना birds and sunshine. In the thoughts of the poet, है ना, कवि के विचारों में क्या है, तो बट इन माइंड, तो यहाँ आपका आंसर आएगा the wind of autumn. Name the poem, तो ये किस पोएम से लिया गया है, तो ये चिल्ड्रन पोएम जो है उससे लिया गया है। ठीक है, तो आपका आंसर आने वाला है यहाँ पर ये चिल्ड्रन, आप ऐसा चिल्ड्रन यहाँ पर लिख सकते हैं। Ye are better than all the ballads that ever were sung or said, for ye are living poems and all the rest are dead. यानी कि, अ, ये आर बेटर देन, है ना, तो तुम जो हो बहुत अच्छे हो, ज्यादा अच्छे हो, किससे, देन ऑल the ballads, यानी कि कहानी बताने वाले गीतों से बहुत ज्यादा अच्छे हो। That ever वर संग और सेट, जो कभी गाई या बताई जाती थी। फॉर ये आर लिविंग पोएम्स, और मेरे लिए तुम क्या हो, एक, अ, जीवित कविताएँ हो, जीवंत कविताएँ हो। And all the rest are dead, और तुम्हारे अलावा सभी निर्जीव हैं। ठीक है, तो ये आर बेटर देन ऑल, तो यहाँ क्या आने वाला है, बलेट्स, क्या आएगा, है ना। ठीक है, ये स्टैंड फॉर द, है ना, यहाँ पर ये शब्द किसके लिए प्रयुक्त किया गया है, तो चिल्ड्रन। ठीक है, उसके बाद नेम द पोएम, इस पोएम का नाम, तो चिल्ड्रन क्या आएगा, ठीक है, चिल्ड्रन ये आएगा। नेम द पोएम में भी चिल्ड्रन, और इसके जो है एच डब्ल्यू लॉन्ग फेलो इसके पोएट है। One angry moment often does what we repent for years, it work the wrong we never make right by sorrow और टीयर्स। यानी कि, अ, one angry moment often does, प्राय गुस्से वाला जो क्षण आता है, what we repent for years, जिसकी भरपाई हम पूरे वर्ष करते हैं, it work the wrong we never make right, और सदैव गलत ही होता है इससे, और हम कभी भी उसे जो है सही नहीं कर सकते, बाय सोरो और टीयर्स, माने दुख या आँसू द्वारा उसको ठीक नहीं कर पाते। तो the meaning of the word repent, तो रिपेंट का मतलब होता है पछतावा, पश्चाताप।
ठीक है, तो यहाँ पर जिसका जो पश्चाताप हम भरपाई जो है पूरे वर्ष करते हैं, तो यहाँ आएगा टू फील हैप्पी या टू फील सॉरी, तो to feel sorry. What we repent for, तो हम जो किसके लिए पश्चात, पछताते हैं, तो यहाँ पर इसका जो आंसर है वो आने वाला है एंग्री मोमेंट, गुस्से वाले क्षण के लिए हमको रिपेंट यानी पछताना पड़ता है। ठीक है, तो यहाँ angry moment. Name the poem, तो ये जो पोयम है ये एंगर जो पोयम है क्रोध, उससे लिया गया है। ठीक है, तो ए एन जी ई आर, क्या लिखना अपने को, A N G E R. ठीक है, तो उस पोयम से ये लिया गया एंगर से। The hand of peace is frank and warm and soft as ring dove's wing, and he who quells an angry thought is greater than a king. माने the hand of peace माने शांति का हाथ, is Frank and warm, उदार और गर्म होता है, एंड सॉफ्ट अस रिंग मतलब एक मुलायम होता है, कैसे, डव्स विंग है ना, जो कबूतर के पंख की तरह कोमल होता है। And he who quells an angry thought, और वह जिसने क्रोध पर जो है एंग्री थॉट है ना, क्रोध वाले विचारों पर क्या कर लिया हो, जीत लिया हो, काबू कर लिया हो। He who quells an angry thought is greater than a king, वह एक राजा से महान होता है। तो क्वेल्स मीन्स क्या है यहाँ पर, इस क्वेल्स का यहाँ मतलब पूछा है आपसे। तो क्वेल्स का मतलब होता है, तो क्वेल्स माने किसी चीज को दबाना है, विद्रोह दबाना। तो यहाँ आएगा आपका फर्स्ट ऑप्शन जो है यहाँ पर इसका आंसर होगा। Which word rhymes with king, है ना, किंग शब्द जो है उसका यहाँ पर जो है लय तुकबंदी किस शब्द से हो रही है, तो किंग का विंग से। ठीक है, किंग का विंग से। Who is greater than a king, कौन राजा से महान है, तो he who quells an angry thought, जिसने क्रोध वाले विचारों को जो है काबू पा लिया हो वह एक राजा से महान होता है। तो he who quells an angry thought is greater than a king, ये वाला यहाँ पर आंसर होगा। ठीक है, फिर O ye O you that are so strong and cold, O blower are you young और old, are you a beast of field and tree और just a stronger child than me. मतलब यहाँ पर ये है कि ओ यू है ना, अरे तुम, that are so strong and cold, अरे तुम ताकतवर व ठंडी हो, अ ब्लोअर है ना, ओ, ओ बहने वाली हवा, आर you young और ओल्ड, क्या तुम युवा हो या बूढ़ी हो, Are you a beast of field, क्या तुम खेतों और जो बीस्ट माने जो चौपाए जानवर होते हैं, अ ट्री है ना, क्या तुम खेतों व पेड़ों की जानवर हो? और just a stronger child than me, और तुम मुझसे अथवा मुझसे एक सिर्फ ताकतवर बच्ची हो। तो नेम ऑफ द पोएम, इस पोएम का क्या नाम है? तो यहाँ ये विंड पोएम से लिया गया है, डब्ल्यू आई एन डी, अपने को यहाँ पर लिखना है डब्ल्यू आई एन डी, है ना, ठीक है। फिर सेकेंड है बीस्ट मीन्स, बीस्ट का मतलब चौपाया जानवर, ठीक है। तो इसका क्या मतलब है? एनिमल। क्या आएगा? Which are the rhyming word, ठीक है, यहाँ पर कौन से शब्द जो समान ध्वनि रखते हैं, तुकबंदी वाले हैं। स्ट्रॉन्ग एंड कोल्ड, तो स्ट्रॉन्ग और कोल्ड नहीं। ट्री एंड मी, तो ट्री और मी, यंग और ओल्ड, तो यहाँ ट्री और मी जो है ये दोनों को देखो, ट्री और मी सेम लय आ रही है पीछे ही, तो ट्री एंड मी ये वाला यहाँ पर उत्तर होगा। I saw different things you did, है ना, तो यहाँ लिखा है I saw different things you did but always you yourself hide, माने मैंने तुमको डिफरेंट माने भिन्न भिन्न कार्य करते देखा, लेकिन है ना तुम जो है हमेशा अपने आप को छिपाए रखती हो। I felt you push, heard you call, I could not see you are self at all, माने आई फेल्ट यू पुश, मैंने तुम्हारे दबाव को महसूस किया है, और हियर्ड यू कॉल, और तुम्हारी पुकार को सुना है। आई कुड नॉट सी, लेकिन मैं तुमको कभी देख नहीं पाई, you are self at all, है ना, तो मैं तुम्हें जो है कभी देख नहीं पाई। यहाँ जो है ये विंड पोएम का ही एक्सट्रैक्ट दिया है। क्वेश्चन यहाँ है the poet is talking about, तो, अ, जो यहाँ पर किसके बारे में बात हो रही है, तो द विंड के बारे में। अ, the opposite word for different, भिन्न भिन्न का अपोजिट है एंटोनिम है ना, उल्टा शब्द पूछा है आपसे तो आएगा सेम। फिर ये नेम द पोएट, तो यहाँ पर द विंड सेम और name the poet of Virginia Woolf, ठीक है।